स्मिता जी खुद के लिए कुर्ती खरीदने के लिए दुकान जाती हैं। वो वहाँ तरह तरह की कुर्तियाँ देखती हैं। हर एक कुर्ती पर कुछ अक्षरें लिखी रहती हैं, जैसे एक्स, एक्सएल, डबल एक्सएल। इन अक्षरों का मतलब क्या है? कुछ अंक तथा संख्याएँ एक, दो, तीन, दस, बीस, तीस आदि ऐसे नहीं लिखी जाती है, पर वह मापन दर्शाती है। उसे रोमन अंक तथा संख्याएँ कहा जाता है। रोमन संख्या में एक्स यानी छोटे आकार की तथा साइज वाली कुर्ती, डबल एक्स यानी मध्यम आकार की तथा साइज वाली कुर्ती, एक्सएल यानी बड़े आकार की तथा साइज वाली कुर्ती, डबल एक्सएल ज़्यादा बड़े आकार की तथा साइज वाली कुर्ती। ये अंक तथा संख्याओं को रोमन संख्याएँ ऐसे कहते हैं। पुराने ज़माने में यूरोप में इन संख्याओं का उपयोजन करते थे। सात रोमन बड़े अक्षरों का X, L, M, I, C, D, V उपयोजन संख्या लिखने के लिए करते थे। चलिए अब हम रोमन संख्याएँ हिंदू अरेबिक संख्याओं से तुलनात्मक रीति से देखेंगे तथा रोमन संख्याओं की तुलना हिंदू अरेबिक संख्याओं के साथ करेंगे। रोमन संख्यांक आई, हिंदू अरेबिक संख्याएँ तथा अंक एक, रोमन संख्यांक वी, हिंदू अरेबिक संख्याएँ तथा अंक पाँच, रोमन संख्यांक एक्स, हिंदू अरेबिक संख्याएँ तथा अंक दस, रोमन संख्यांक एल, हिंदू अरेबिक संख्याएँ तथा अंक पचास, रोमन संख्यांक सी, हिंदू अरेबिक संख्याएँ तथा अंक सौ, रोमन संख्यांक डी, हिंदू अरेबिक संख्याएँ तथा अंक पाँच सौ, रोमन संख्यांक एम, हिंदू अरेबिक संख्याएँ तथा अंक हजार। हम लिखते हैं एक और आगे पाँच। अभी हम दो, तीन, चार तथा छः, सात, आठ, नौ यह संख्याएँ रोमन संख्याओं में लिखेंगे। रोमन संख्याएँ लिखने के लिए पाँच नियम हैं। नियम एक, आई, एक्स, सी अक्षर और एम का पुनर्लेखन तीन बार कर सकते हैं। आई बराबर एक, दो आई बराबर एक अधिक एक दो, ट्रिपल आई बराबर एक अधिक एक अधिक एक तीन, एक्स यानी दस, डबल एक्स यानी दस प्लस दस बराबर बीस और ट्रिपल एक्स यानी दस प्लस दस प्लस दस यानी तीस। जब अवरोही क्रम मूल्य के अनुसार अक्षर लिखे जाते हैं तब अक्षरों का मूल्य जोड़ा जाता है।
एक्स वी आई बराबर दस अधिक पाँच अधिक एक बराबर सोलह, एक्स वी यानी दस अधिक पाँच बराबर पंद्रह, एक्स आई बराबर दस अधिक एक बराबर ग्यारह, एल एक्स बराबर पचास अधिक दस बराबर साठ, वी ट्रिपल आई बराबर पाँच अधिक एक अधिक एक अधिक एक बराबर आठ, एक्स डबल आई बराबर दस अधिक एक अधिक एक बराबर बारह, एल वी बराबर पचास अधिक पाँच बराबर पचपन, एल डबल एक्स यानी पचास अधिक दस अधिक दस यानी सत्तर। ध्यान में रखिए, एम बड़ा है डी से, डी बड़ा है सी से, सी बड़ा है एल से, एल बड़ा है एक्स से, एक्स बड़ा है वी से, वी बड़ा है आई से। आई यह अक्षर छोटी संख्या के नाते प्रतिनिधित्व करता है और एम यह अक्षर बड़ी संख्या के नाते प्रतिनिधित्व करता है। हम संख्याएँ तथा अंक आरोही क्रम मूल्य वाले अक्षरों से घटा सकते हैं क्या? कम मूल्य ज़्यादा मूल्य से हमेशा घटा सकते हैं। आई वी बराबर पाँच घटा एक बराबर चार, आई एक्स बराबर दस घटा एक बराबर नौ, एक्स एल बराबर पचास घटा दस यानी चालीस, एक्स सी बराबर सौ घटा दस बराबर नब्बे। जब छोटे मूल्य वाले अक्षर बड़े मूल्य वाले और छोटे मूल्य वाले अक्षरों के बीच लिखे जाते हैं, तब छोटा मूल्य हमेशा बड़े मूल्य से घटाया जा सकता है। एल आई एक्स बराबर पचास अधिक दस घटा एक बराबर पचास अधिक नौ बराबर उनसठ। यहाँ आई ये एक्स और एल के बीच है, तो आई एक्स से घटाकर एल से जोड़ा जाता है। उदाहरण दो, डबल एक्स आई एक्स बराबर दस अधिक दस अधिक दस घटा एक बराबर दस अधिक दस अधिक नौ बराबर उनतीस। वी एल और डी ये अक्षर दोहराए नहीं जाते, यानी वी वी ऐसे उपयोजन कभी नहीं किया जाता। D D D L L इन्हें कुछ भी अर्थ नहीं है। महत्वपूर्ण नोक, रोमन संख्याओं को हिंदू अरबिक पद्धति जैसी जगह मूल्य नहीं जोड़ा जाता है। चलिए अब हम एक से बीस तक रोमन संख्याएँ गिनेंगे। महत्वपूर्ण नोक, वी एल और डी कभी घटाया नहीं जाता, वे कभी भी बड़े रोमन अंक तथा संख्याओं की बाईं ओर नहीं लिखे जाते। आई एक, नियम एक, आई आई दो, नियम एक, आई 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 तीन, नियम एक, आई वी चार, पाँच घटा एक बराबर चार, नियम तीन, वी बराबर पाँच, वी आई छः, पाँच अधिक एक बराबर छः, नियम दो, वी आई आई सात, पाँच अधिक एक अधिक एक बराबर सात, नियम दो, वी आई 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 आठ, पाँच अधिक एक अधिक एक अधिक एक बराबर आठ, नियम तीन, आई एक्स नौ, दस घटा एक बराबर नौ, नियम तीन, एक्स यानी दस, एक्स आई ग्यारह, दस अधिक एक बराबर ग्यारह, नियम दो, एक्स आई आई बारह, दस अधिक एक अधिक एक बराबर बारह, नियम दो, एक्स आई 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 तेरह, दस अधिक एक अधिक एक अधिक एक बराबर तेरह, नियम दो, एक्स आई वी चौदह, दस अधिक पाँच घटा एक बराबर चौदह, नियम चार, एक्स वी पंद्रह, दस अधिक पाँच बराबर पंद्रह, नियम दो, एक्स वी आई सोलह, दस अधिक पाँच अधिक एक बराबर सोलह, नियम दो, एक्स वी आई आई सत्रह, दस अधिक पाँच अधिक एक अधिक एक बराबर सत्रह, नियम दो, एक्स वी आई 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 अठारह, दस अधिक पाँच अधिक एक अधिक एक अधिक एक अठारह, नियम दो, एक्स आई एक्स उन्नीस, दस अधिक दस घटा एक बराबर उन्नीस, नियम चार, एक्स एक्स बीस, दस अधिक दस बराबर बीस, नियम दो। चलिए और कुछ उदाहरण लेंगे। तीस, एक्स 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 दस अधिक दस अधिक दस, चालीस, एक्स एल पचास घटा दस बराबर चालीस, पचास एल साठ एल एक्स पचास अधिक दस बराबर साठ, सत्तर एल एक्स एक्स पचास अधिक दस अधिक दस बराबर सत्तर, अस्सी एल एक्स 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 पचास अधिक दस अधिक दस अधिक दस बराबर अस्सी, नब्बे एक्स सी सौ घटा दस बराबर नब्बे, सौ सी तीन सौ सी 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 सौ अधिक सौ अधिक सौ बराबर तीन सौ, चार सौ सी डी पाँच सौ घटा सौ बराबर चार सौ, पाँच सौ डी छः सौ डी सी पाँच सौ अधिक सौ बराबर छः सौ, सात सौ डी सी सी पाँच सौ अधिक सौ अधिक सौ बराबर सात सौ, आठ सौ डी सी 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 पाँच सौ अधिक सौ अधिक सौ अधिक सौ बराबर आठ सौ, नौ सौ सी एम हज़ार घटा सौ बराबर नौ सौ, हज़ार एम।
हमने क्या सीखा? रोमन अंकों में अंग्रेजी अक्षर गतिविधि अंकों को दर्शाती है। रोमन अंकों का जगह का मूल्य नहीं होता। वी एल डी कभी घटाया नहीं जाता। आई वी और एक्स से ही घटाया जाता है। एक्स सिर्फ एल और सी से घटाया जाता है। सी सिर्फ डी और एम से घटाया जाता है। तिनकों का उपयोजन करके आप रोमन अंकों का तख्ता बना सकते हैं। आप घड़ी, प्रश्न पत्रिका का आकार, कपड़ों के आकारों में रोमन संख्या चुनिए। स्वाध्याय सराव के लिए गणित लिखिए। प्रश्न एक, रोमन संख्याएं लिखिए एक से सौ तक। प्रश्न दो, नीचे दिए अंक हिंदू अरबिक अंकों में लिखिए। V X X I V X I I I X C D M C M C C.